दोस्तों, पहले हम ये देख लेते हैं कि किस तरह से टाइल्स के शॉप में बिल बनाया जाता है। सिंपल हम सॉफ्टवेयर को लॉगिन करके यहाँ से बिल बना के दिखाते हैं। मैं इस वीडियो में आपको कंप्लीट पूरा बिलिंग वगैरह सब कुछ बताऊंगा। आपको पहले बिल दिखा देता हूँ कि किस कैसे सिंपल तरीके से विद इन सेकेंड आप अपना बिल बना के अपने कस्टमर को दे सकते हैं। बिल बहुत शानदार तरीके से निकल आएगा। अगर आपको इसमें जैसे टाइल्स की क्वांटिटी रहती है और बॉक्स में बिलिंग करना है, स्क्वायर फीट में बिलिंग करना है, आपका stone का बिलिंग करना है, सारा कुछ बिल हो जाएगा। भाड़ा वगैरह अगर जोड़ना है बिल में तो वो सब कुछ हो जाएगा। ये सिंपल देखिए बिल निकल आया और ये बिल आप अपने कस्टमर को प्रिंट करके दे सकते हैं। ए फोर में चाहें तो ए फोर में प्रिंट कर सकते हैं और हाफ पेज में अगर आपको प्रिंट करना है तो हाफ पेज में भी इस फॉर्मेट को सेट किया जा सकता है। और बिल में आपका bank detail, logo, terms detail, आपका सारी चीज़ें जो हैं जैसे आपके एच एस एन वगैरह की डिटेल सब कुछ आ जाएगी और ये पूरी तरीके से कस्टमाइजेबल है। तो अब चलिए, अगर आपका टाइल्स का बिजनेस है और उसके लिए बढ़िया सा कोई सॉफ्टवेयर देख रहे हैं, आप चाहते हैं कि आपका टाइल्स का स्टॉक मेंटेन हो और उसमें बिलिंग हो, आप एस्टीमेट निकाल सकें, चालान निकाल सकें, जैसे आप अलग-अलग साइट पे माल जाता है तो चालान पे माल देते हैं, देन उसके बाद उसका बिल बनाते हैं, तो वो फैसिलिटी भी होनी चाहिए सॉफ्टवेयर के अंदर। साथ में आपको आइटम की इमेज फीड करना है, आपको अपना पूरा बिजनेस उंगलियों पे चाहिए कि सारा कुछ रिकॉर्ड, स्टॉक वगैरह सब कुछ आपको चीज़ें मिल जाएं, प्रॉपरली स्मूथली आप बिलिंग कर सको, अपने बिजनेस को, टाइल्स का बिजनेस है, marble stone का बिजनेस मेंटेन कर सको। तो आप परेशान रहते हो कि भाई कितना स्टॉक है, क्या लेजर है, कैसे हम इसको मैनेज करें, कैसे हम देख पाएँ कि किसका कितना पैसा बाकी है, कैसे हम अपने बिजनेस में ग्रोथ हो रही है या नहीं हो रही है, और बिजनेस का क्या चल रहा है, कितना प्रॉफिट हो रहा है, हमें इस बिजनेस करने से कित-, कौन से आइटम लेने से फ़ायदा है, ये सारे क्वेश्चंस आपके दिमाग में रहते हैं, उनके सलूशन इस सॉफ्टवेयर के माध्यम से मिल जाएगा। आपके बिजनेस में जो भी बढ़िया तरीके से टेक्निक होगी वो हम यूज करके और अच्छे तरीके से आपके सॉफ्टवेयर को अपने इम्प्लीमेंट करेंगे, आपको बताएंगे कि किस तरीके से आप इस सॉफ्टवेयर का उपयोग करके अपना सारा बिजनेस, चाहे वो आइटम में अगर किसी आइटम में रेट वेट लगाने हो तो रेट लगा दीजिए, टैग लगाने हो टैग लगा दीजिए, वो सारी चीज़ें मेंटेन कर सकते हो। इस सॉफ्टवेयर को बाकी सॉफ्टवेयर से कैसे बेटर है, इसको लगाने से क्या बेनिफिट मिलता है आपके बिजनेस में। अगर किसी भी तरह का टाइल्स या प्लम्बिंग या किसी भी तरह का बिजनेस हो उसमें सॉफ्टवेयर का उपयोग किया जा सकता है। पेटी, बॉक्स, पीस के हिसाब से बिलिंग, आपका चालान वाइज बिलिंग, सब कुछ इस वीडियो में मिलेगा आपको। दोस्तों स्किप नहीं करना है, बहुत मेहनत से हम ये वीडियो आपके लिए लेके आते हैं और हम चाहते हैं कि आपका बिजनेस ग्रोथ करे, आप अच्छे से आसानी से अपने बिजनेस को मैनेज कर पाएँ। तो इसी सोच के साथ हम आपको यह वीडियो बना रहे हैं और हम चाहेंगे कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है और आप आगे भी चाहते हैं कि इस तरह की वीडियो मिलते रहें तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। कमेंट लिख के बताइए कि आप यह वीडियो कहाँ से देख रहे हैं। तो चलिए आपको मैं इस वीडियो में आपको कंप्लीट डिटेल में सॉफ्टवेयर के बारे में पूरा फुल ट्रेनिंग दूंगा कैसे इसको डाउनलोड करके इम्प्लीमेंट करना है और क्या-क्या इस सॉफ्टवेयर को लगाने से फ़ायदे होंगे। वीडियो को पूरा कंप्लीट लास्ट तक देखिए, बहुत हाईटेक और बहुत अच्छा सॉफ्टवेयर है।
Data House's ERP software solution.
तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम सॉफ्टवेयर के आइकॉन पे आ जाएंगे। इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करने के लिए मैं इसका वीडियो लिंक दे दूंगा कि कैसे इसको डाउनलोड करना है। डाउनलोड के लिए छोटा सा बता देता हूँ को क्या करना है। आपको जाना है W W W dot data house technology में और यहाँ पर आप जा करके यहाँ पे जैसे आप टाइप कर लेते हैं तो आपको मिलेगा स्पीड प्लस 9.0। वहाँ पे स्पीड प्लस 9.0 में यहाँ पे ये देखिए स्पीड प्लस 9.0 मिल गया। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और सिंपल ये डाउनलोड के लिए ऑप्शन आ जाएगा। इसको डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है और इसमें सारे सेटअप्स जो रहेंगे उन सबको इंस्टॉल कर देना है, ठीक है। इंस्टॉल करते ही आपको देखिए इस तरह से आपका आइकॉन आ जाएगा। इस पर डबल क्लिक करेंगे आप, ये सॉफ्टवेयर चालू हो जाएगा। सॉफ्टवेयर मल्टी लैंग्वेज है, मतलब अगर हिंदी में भी किसी को अगर चाहिए कि बिल बने तो हमें हिंदी में दिखे तो वो भी किया जा सकता है। मतलब आप बिल में प्रिंटिंग वगैरह भी हिंदी में ला सकते हैं, ठीक है। हमने कंपनी यहाँ पे पहले से बना रखी है, मतलब कि ये देखिए महेश टाइल्स हमने बना रखी है। अगर आपने नहीं बनाई तो यहाँ पे सिंपल क्रिएट न्यू कंपनी करके आपको अपनी फर्म की डिटेल सब कुछ डाल करके बना लेना है, ठीक है। अब हम यहाँ पे आते हैं, डबल क्लिक करेंगे, सॉफ्टवेयर लॉगिन हो जाएगा। यहाँ पे अगर आपका एक क्वेश्चन होता है ज़्यादातर लोगों का कि भाई हम चाहते हैं कि ऑपरेटर हमारा सिर्फ बिल बना सके, किसी बिल को डिलीट या मॉडिफाई ना कर सके, साथ में वो पुरानी रिपोर्ट्स ना देख सके, तो इस तरीके से कंट्रोल किया जा सकता है। अलग-अलग ऑपरेटर बनाए जा सकते हैं, इसमें अनलिमिटेड यूजर बनाए जा सकते हैं। आप जिसको जो काम दोगे सिर्फ वो वही काम कर पाएगा, ठीक है। अब हम आते हैं सॉफ्टवेयर के मेन स्क्रीन पे। यहाँ पे आपको देखिए आइटम का ऑप्शन मिलता है। आइटम पे आप न्यू में जा करके आइटम बना लेते हैं। जो एक टाइल्स के बिजनेस में दो तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं आइटम बनाते समय। क्या इंपॉर्टेंट होती है कि भाई हमें एक तो आइटम में बहुत सारे सैड या बहुत सारे डिज़ाइन आती हैं, मतलब टाइल्स में ढेरों डिज़ाइन होती हैं, तो उन डिज़ाइन को मेंटेन करने के लिए हर डिज़ाइन पे डिज़ाइन नंबर दिया जाता है, है ना। तो उस डिज़ाइन नंबर को हम डाल देंगे अपने आइटम क्रिएट करते समय। और कई बार क्या होता है किसी बॉक्स में, मतलब किसी डिज़ाइन की पैकिंग होती है दो बाई दो की होती है, कोई वन बाई वन की होती है, मतलब एक फुट वन बाई वन की होती है, कोई दो बाई चार की होती है, कोई चार बाई चार की होती है, मतलब अलग-अलग साइजेस की टाइल्स होती हैं। तो एक तो साइज़ भी मेंटेन करना होता है और कुछ चीज़ें भी ऐसे हैं टाइल्स की भी कि भाई हमारा फर्स्ट का माल है कि सेकंड का माल है या विक्रीफाइड टाइल्स है, तो अगर कुछ टाइप वगैरह भी अगर मेंटेन करना चाहो तो वो भी कर सकते हो, इमेज लगाना चाहो वो इमेज लगा सकते हो। तो देखो क्या करना है आपको, है ना, आपको यहाँ पे आइटम पे आ जाओगे, यहाँ पे टाइल्स का नाम लिख देना है। जैसे मैंने कजारिया लिया था, आपने कोई लिख लीजिए जॉनसन टाइल्स लिखना है, जॉनसन ले लिया मान लीजिए, है ना, ठीक है। अब जॉनसन टाइल्स में हमने ये सेलेक्ट कर लिया। यहाँ पे उसका शॉर्ट नेम अगर हमने लिखना है तो जॉनसन लिख दीजिए, तो जॉन आ गया। उसका सीरी जो भी उसका एच एस एन नंबर रहेगा वो डाल देंगे। यहाँ पे अट्ठाईस परसेंट जी एस टी, ठीक है, टाइल्स में जितनी परसेंट जी एस टी रहती है तो वो डाल दिए। यहाँ पे आप ग्रुप कर सकते हो। इससे क्या होगा कि बाद में अगर आपको रिपोर्ट देखनी है कि मुझे जॉनसन की कितनी टाइल्स मैंने बेची या उसका कितना बिजनेस मैंने टोटल साल भर में किया, तो वो सब कुछ आपको यहाँ पे मिलता रहेगा, ठीक है। इसी तरह से ग्रुपिंग कर सकते हो कि मैंने टाइल्स में है कि क्या चीज़ है ये। यहाँ पे ऊपर ले लेंगे बॉक्स। अब देखिए यहाँ पे समझने वाली बात होती है कि अगर मैं चाहता हूँ कि बॉक्स के अंदर मैं यह मेंटेन करूं कि कितने पीस हैं, तो मैं यहाँ पे बीच में सेंटर में जो पीस का ऑप्शन है वो पीस लूँगा। अगर मुझे स्क्वायर फीट मेंटेन करना है कि एक बॉक्स में कितना स्क्वायर फीट का माल आता है और रेट वगैरह अगर हम स्क्वायर फीट वाइज देते हैं तो स्क्वायर फीट हम सेलेक्ट करेंगे। जैसे कई लोग बोलते हैं ना कि हम बीस रुपये स्क्वायर फीट दे देंगे, चालीस रुपये स्क्वायर फीट देंगे, तो वो स्क्वायर फीट आप सेलेक्ट करिए। और अगर आपको बॉक्स वाइज रेट सेट करना है कि भैया हमें आपको पेटी वाइज रेट देंगे कि छः सौ रुपये पेटी पड़ेगी, सात सौ रुपये पेटी पड़ेगी, तो जिस हिसाब से आपको करना है उस हिसाब से तीनों ऑप्शन मिलते हैं, बॉक्स वाइज, पीस वाइज और स्क्वायर फीट वाइज, तो आप सेलेक्ट कर सकते हो। मैं अभी सिंपल पहले आपको यहाँ पे आ, आपको पीस वाइज सेलेक्ट करके दिखाता हूँ। तो अब मेरे एक बॉक्स के पैकेट में जो एक बॉक्स है उसमें चार टाइल्स हैं और चार टाइल्स में और मुझे जो रेट देना है वो मैं बॉक्स का ही दे रहा हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पे बॉक्स सेलेक्ट कर लिया। अब मैं क्या करूँगा, इसमें मेंटेन डिज़ाइन नंबर में टिक कर दूंगा। ये देखिए यहाँ पे ऑप्शन मिल गया मेंटेन डिज़ाइन नंबर का, और यहाँ पे हम डाल देंगे डिज़ाइन का नंबर। जैसे फॉर एग्जांपल मेरी पहले डिज़ाइन है वन टू वन, है ना, और थ्री टी ये कोई डिज़ाइन है मेरी, ठीक है। अब ये साइज़ इसमें क्या है, ये टू बाई टू की साइज़ है, है ना, ठीक है। इसमें टाइप क्या है, ये फर्स्ट का माल है तो मैंने ये फर्स्ट लिख दिया, ठीक है। अब ये फर्स्ट का माल सेकंड का माल आप समझते ही होंगे, ठीक है। इसमें सेलेक्ट कर लिया। अगर इसका सेल रेट है, मान लीजिए जैसे सेल रेट हमने दिया कि पर बॉक्स हम देंगे इसका सात सौ रुपये, एम आर पी है इसकी नौ सौ रुपये, और उसका अगर बेसिक रेट वगैरह डालना है तो डाल सकते हो। इस तरीके से रेट बन जाएगा। अब मान लीजिए एक और क्वेश्चन होता होगा कि यार हमारे पास तो इसमें मान लीजिए दस वेराइटी है, तो मैं दस बनाने के लिए क्या करूँगा, तो सिंपल आपको यहाँ पे जाना है, क्लिक कर देना है, तो आपके ये दसों आपके जो भी डिज़ाइन है वो सब बनती जाएंगी। सिर्फ आपको अपना डिज़ाइन नंबर और रेट चेंज करना होगा, ठीक है। मतलब सारे आपके आ गए। आप यहाँ पे देखिए मेरे पास अगर कोई दूसरा डिज़ाइन नंबर है तो मैं यहाँ पे थ्री फोर कुछ भी डाल दूंगा और यहाँ पे फाइव डाला तो फाइव हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से आप अलग-अलग आइटम बना सकते हो। अब ये एक्स्ट्रा मान लीजिए बन गए, मुझे हटाना है तो मैं यहाँ पे डिलीट में टिक करूँगा तो ये डिलीट हो जाएगा। तो ये आपका क्या होता है, काम आसान कर देता है। और अगर रेट वगैरह चेंज करना है तो रेट चेंज कर लो, और अगर नया बनाना है, मान लीजिए मुझे सारा कुछ नया ही डालना है, तो बस सिंपल मैं यहाँ पे एंटर करूँगा, एंटर करूँगा और ये आइटम ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो आइटम हमारा ऐड हो चुका है।
अब हमें एक चीज़ और क्वेश्चन होता है आपका कि भाई हमारे पास तो पहले से काफ़ी सारे आइटम हैं, उनको हम सॉफ्टवेयर में कैसे चढ़ाएं। तो अगर आप एक्सेल में प्राइस लिस्ट है, आपके पास प्रोडक्ट लिस्ट है, आप हमें देते हो तो हम उसको एक्सेल से अपने सॉफ्टवेयर के अंदर इंपोर्ट कर देंगे। मतलब यहाँ पे इंपोर्ट का ऑप्शन मिलता है जिससे हम आपके पूरे आइटम लिस्ट इंपोर्ट कर देंगे, ठीक है। तो हमने देखा अभी कि आइटम बनाते कैसे हैं और इंपोर्ट कैसे करेंगे, ठीक है। अब हम आ जाते हैं परचेज के ऊपर। तो परचेज में आएंगे, न्यू पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे माल, मतलब हम जब भी खरीदते हैं माल तो उसकी एंट्री करना है, तो ये हम डेट डालेंगे कि किस डेट पे हमारे पास माल आया, एंटर करेंगे, एंटर करेंगे। यहाँ पे पार्टी का नाम सेलेक्ट कर लेंगे। मान लीजिए जैसे राकेश ट्रेडर्स, ये कोई पार्टी है, यहाँ से माल आया तो इनकी पूरी डिटेल आपने डाल दी और उनका जीएसटी नंबर वगैरह सब कुछ डाल देंगे तो आपका ये ऐड हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो नेक्स्ट टाइम हम जब इनका बिल वगैरह परचेज चढ़ाएंगे तो हमें पता चलेगा कि क्या हमारा जीएसटी बना, कितना हमारा इनपुट मिला, और जीएसटी की जो अकाउंटिंग की रिपोर्ट होती है वो भी इस सॉफ्टवेयर में मैनेज की जा सकती हैं। जो भी बिल नंबर आएगा वो डाल दोगे, यहाँ पे अपना आइटम सेलेक्ट कर लोगे। जैसे मेरा जॉनसन का ये सेलेक्ट किया मैंने, तो यहाँ पे देखिए ये जितने भी उसके साइज़ और आर्टिकल हैं वो दिख रहे हैं। जो भी साइज़ मैं सेलेक्ट करता हूँ एंटर करूँगा, यहाँ पे आ जाएगी क्वांटिटी। ये पचास बॉक्स आया तो पचास बॉक्स में देखिए दो सौ बीस ऑटोमेटिक कर दिया उसने, ठीक है। और यहाँ पे क्या रेट से आया, ये आया मेरे पास तीन चार सौ रुपये के पीस के हिसाब से, बॉक्स के हिसाब से आया, ठीक है। अगर कुछ डिस्काउंट दिया चार परसेंट डिस्काउंट, तो चार परसेंट डिस्काउंट आ गया। इसी तरह कजारिया का माल आया तो कजारिया मैंने सेलेक्ट कर लिया, ये आ गया साठ पेटी, ठीक है। तो इस तरीके से जो भी आपके पास माल आएगा उसको आपको सिंपल परचेज की एंट्री कर लेना है और अपने सॉफ्टवेयर में चढ़ा लेना है। और अगर इसमें बिल में भाड़ा लग के आता है, जैसे आपको होता है ना फ्रेट वगैरह, तो आप सिंपल यहाँ पे फ्रेट में जाओगे और यहाँ पे ऐड कर लोगे कि भैया आठ सौ रुपये भाड़ा हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से जितना भी आपका जो परचेज है वो चढ़ जाएगी, ऑटोमेटिक स्टॉक मेंटेन हो जाएगा और आपको design number wise, size wise आपको अलग-अलग स्टॉक देखने को मिल जाएगा। आप इसको स्टॉक देखने के लिए यहाँ पे स्टॉक रिपोर्ट में जा करके ओके करोगे तो आपको देखिए पूरा स्टॉक दिख गया है। अगर हमें साइज़ वाइज देखना है तो सिंपल एक्सपेंड सब आइटम में टिक करके हम इसको साइज़ वाइज देख लेंगे, ठीक है। अब हम आते हैं नेक्स्ट स्टेप पे कि बिल बनाना कैसे है। तो बिल के लिए आप सेल पे आ जाओगे, न्यू पे क्लिक करोगे और न्यू पे क्लिक करके डेट सेलेक्ट करोगे, क्रेडिट कैश है ये सेलेक्ट कर लिया। यहाँ पे यहाँ पे बिल नंबर ऑटोमेटिक बढ़ेंगे। अगर आप चाहते हो कि बिल के आगे ऐसे लिख के आए जैसे जी एस टी वन है ना चौबीस पच्चीस, तो वो सब कुछ जो जैसा आप चाहोगे हम करके दे देंगे, आपको कुछ टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब हमने यहाँ पे आइटम है, अब आइटम कई तरीके से सेलेक्ट किया जा सकता है। मतलब आप सिंपल कजारिया सेलेक्ट करो तो आ जाए, अगर आपको बीच से सेलेक्ट करना है तो वन टू जीरो वन भी लिखोगे तो भी आ जाएगा, है ना। मतलब कि आइटम आइटम नेम से, शॉर्ट नेम से, या कि आपका जो आइटम के बीच में भी कुछ है सभी जगह से ले लेगा। देखिए यहाँ पे स्टॉक भी दिखा रहा है कि पैंतीस बॉक्स का स्टॉक है आपके पास इस, इस पर्टिकुलर जो आर्टिकल है, पर्टिकुलर डिज़ाइन है। और हमने मान लीजिए इसको दस पीस दे दिया तो हमने दस डाल दिया। यहाँ पे रेट, सेल रेट आप टैक्स इंक्लूडेड एक्सक्लूडेड दोनों तरीके से लगा सकते हो। जैसे अभी पाँच सौ नब्बे रुपये प्लस जीएसटी हो रहा है। अगर मैं चाहता हूँ कि मुझे यहाँ पे सात सौ रुपये में डालूँ और सॉफ्टवेयर खुद टैक्स माइनस कर ले, तो सिंपल मुझे यहाँ पे एफ थ्री दबा के सेवन हंड्रेड डालना है और एंटर करूँगा तो ऑटोमेटिक टैक्स सॉफ्टवेयर खुद माइनस कर लेगा, है ना। देखिए ten into seven hundred seven thousand हो गया, ठीक है। इसी तरीके से मान लीजिए जॉनसन का है और ये वाला माल ले रहा हूँ मैं, ठीक है, और इसके मैं साठ मान लीजिए पाँच पैकेट डाल रहा हूँ, पाँच बॉक्स डाल रहा हूँ और यहाँ पे मैं चाहता हूँ इसका रेट ये डालना चाह रहा हूँ, मान लीजिए फाइव नाइन्टी रुपीज़ इंक्लूडेड, तो ऑटोमेटिक सॉफ्टवेयर खुद अपना टैक्स निकाल लेता है। और इसी तरीके से आप चार्जेस में जा कर के फ्रैट में फ्रैट भी ऐड कर सकते हो और इसमें एस्टीमेट बिलिंग वगैरह भी कर सकते हो, ठीक है। तो हमने मान लीजिए पाँच सौ रुपये भाड़ा जोड़ दिया और इसको सेव किया। सेव करते ही आपका बिल जनरेट हो जाएगा। बिल की पीडीएफ आप कस्टमर को व्हाट्सअप कर सकते हो। आप उसमें बिल में अगर कोई कस्टमाइजेशन चाहिए, जैसे मान लीजिए आप चाहते हो कि भाई हमारा यहाँ पे बैंक डिटेल लग जाए, आपका टर्म्स एंड कंडीशन चेंज हो सके, या कि कोई और नंबर है या कुछ और आपको इन्फॉर्मेशन रखनी है कि आप, तो आप जैसा कस्टमाइजेशन चाहो कर सकते हैं अपन इस पर। और ये लोगो वगैरह भी आपका चेंज कर सकते हैं, क्यूआर कोड लगाना है तो क्यूआर कोड लगा सकते हैं, है ना। तो इसमें सारे कस्टमाइजेशन देखिए प्रॉपर आपका देखिए भाड़ा भी लिख के आ गया, टोटल टैक्स किस किस आइटम में कितने परसेंट टैक्स लगी वो सब डिटेल भी आ गई है। और नीचे आपका देखिए पूरा प्रॉपर बिल बन के आ गया, H S N number, G S T, quantity, rate, discount amount, item का नाम, यहाँ पे बायर की डिटेल हो गई, यहाँ पे आपकी बैंक की डिटेल हो गई, ठीक है। तो इस तरीके से आपका बहुत आसानी से बिल बन जाता है। अब हम दो चीज़ें और देखेंगे इस वीडियो में, है ना। बाकी काफ़ी सारी चीज़ें हैं देखने के लिए। जब हम सॉफ्टवेयर आपको सेल करते हैं तो पूरी ट्रेनिंग देते हैं, आपको पूरा सिखाते हैं कि कैसे सॉफ्टवेयर को चलाना है। हम ये देखेंगे कि हमें आउटस्टैंडिंग, हमने कस्टमर को जो माल बेचा है, हम आउटस्टैंडिंग कैसे देखेंगे। तो आउटस्टैंडिंग में क्लिक करेंगे, ओके करेंगे तो आपको दिख जाएगा कि कितने कितने लोगों से किन किन लोगों से पैसा लेना है। जैसे देखिए दिख रहा है ना, उनतीस हज़ार चार सौ बासठ रुपये लेना है इनसे। इसको ऊपर डबल क्लिक करेंगे तो ये पूरा लेजर दिखा दिया कि पहला बिल इतने का बना, दूसरा बिल इतने का बना, ये तीसरा बिल ये बना, ठीक है। तो इस तरीके से आपको पूरा लेजर मिल जाता है। इसी तरह पेबल में टिक करके ओके करेंगे तो आपको दिख जाएगा कि टोटल देना कितना है, मतलब हमें राकेश ट्रेडर्स को कितना छियालीस हज़ार आठ सौ तीन रुपये देना है, ठीक है। अब हम मान लीजिए हमें कस्टमर से कुछ पैसा मिलता है तो हम रिसिप्ट करेंगे, यहाँ पे एंटर करेंगे। अगर आपको बैंक में मिलता है तो बैंक ले सकते हो, कैश मिलता है तो कैश ले सकते हो। यहाँ अलग-अलग तरह के पेमेंट मोड ऐड किए जा सकते हैं, ठीक है। अभी हमने मान लीजिए ये पार्टी है हमारी शंकर तिवारी, इनसे हमने टोटल टेन थाउजेंड रिसीव किए। और अगर कुछ रिमार्क में आप लिखना चाहते हो तो लिख दीजिए, सिंपल सेव कर दीजिए। और इसकी रिसिप्ट भी आप कस्टमर को प्रिंट करके दे सकते हो, रिसिप्ट है ना, कि भैया आपने पेमेंट मिला। और अब हम क्विक पेमेंट लेजर देखते हैं शंकर तिवारी का, तो क्या हमें मिलता है।
एक बार हम वो चेक कर लेते हैं। शंकर तिवारी का हमने देखा तो देखिए जो उनतीस हज़ार थे उसमें से दस हज़ार रुपये मिल गए, अब उन्नीस हज़ार रुपये बस बैलेंस बचा। तो इस तरीके से आपको प्रॉपर पूरा आइटम का लेजर वगैरह और साथ में पार्टी का लेजर दिख जाएगा। इसी तरह से आप पेमेंट करोगे, है ना। अब इसमें आप जो भी सप्लायर को पेमेंट करते हो, जहाँ से माल ख़रीदते हो, उसका डिटेल डाल सकते हो, उसका पैसा मेंटेन कर सकते हो। और जैसे मान लीजिए पाँच हज़ार रुपये दे दिया आपने, है ना, तो यहाँ पे फ़ोन पे लिख दिया आपने कि भाई फ़ोन पे कुछ भी लिखा आपने जो भी है, ठीक है। तो इसकी भी इसी तरह पेमेंट की रिसिप्ट निकाल सकते हो और ये ऑटोमेटिक ये भी लेजर से आपका शंकर ट्रेडर्स का जो इतना पैसा बाकी था उसमें से ऑटोमेटिक माइनस हो जाएगा और जितना आपको देना है सिर्फ उतना ही दिखाएगा। देखिए, है ना, उनतीस हज़ार देने थे, दस हज़ार आपका, सॉरी ये हमने कस्टमर को खोल लिया, हमें देख खोलना सप्लायर का, ये देखिए राकेश ट्रेडर्स का, तो हमने पाँच हज़ार रुपये का दे दिए हैं, छियालीस हज़ार रुपये का बिल आया था, ठीक है, तो इकतालीस हज़ार रुपये उनका बैलेंस बचा। तो इस तरीके से सॉफ्टवेयर में सारा कुछ मेंटेन हो जाता है, स्टॉक आपको दिखेगा, जीएसटी की रिपोर्ट्स आपको पूरी मिलती हैं। ये देखिए जीएसटी रजिस्टर बिल वाइज आप देखोगे, ओके करोगे, आपका पूरा ऑटोमेटिक सॉफ्टवेयर खुद जीएसटी बना के दे देगा। ये बस ये रिपोर्ट को एक्सेल में एक्सपोर्ट करके अपने अकाउंटेंट सीए को दे देना है, ठीक है। तो इस तरीके से आपका पूरा बिजनेस आपके उंगलियों पे होगा, आपको सारी रिपोर्ट प्रॉपरली मिल पाएगी, आपको बहुत सारी चीज़ें इसमें मिलती हैं, डेबिट नोट, क्रेडिट नोट, आपका माल वापसी है, आपका एस्टीमेट देना है तो एंट्री में सेल ऑर्डर से जाके एस्टीमेट दे सकते हो, आप परचेज कर सकते हो, परचेज रिटर्न करना है रिटर्न डाल सकते हो, बैंक एंट्री मेंटेन कर सकते हो, आप अपनी सेल रिपोर्ट मेंटेन कर सकते हो। तो ऐसे ढेरों सारी चीज़ें मिलेंगी आपको। आपको इसमें बैंक एंट्री कैसे करना है, काफ़ी सारे वीडियोस की मैं लिंक आपको इसके डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से बैंक एंट्री के बारे में देख सकते हो, अपने अकाउंट्स के बारे में देख सकते हो, आप उसमें एक्सपेंस के देख सकते हो। तो अभी तक इस वीडियो में इतना ही। आ, इसी तरह के अच्छे वीडियो के लिए बने रहिए हमारे चैनल पे और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाना है, रिक्वेस्ट है। और कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसा लगा, जिससे हमें कुछ मोटिवेशन मिल सके, है ना। थैंक यू, धन्यवाद।